Hello friends, welcome to more creative. दोस्तों, आज तेईस जनवरी दिन मंगलवार है, वह हिंदी महीना माघ और कृष्ण पक्ष की पंचमी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और आप हमें प्रदेश के किस जिले से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। स्कूली बच्चों के लिए शिक्षा मंत्री ने बड़ा दावा किया है। प्रदेश की राजधानी भोपाल के एक्सीलेंस स्कूल में परीक्षा पे चर्चा 2024 कार्यक्रम में स्कूल शिक्षा मंत्री उदय प्रताप राव जी ने एक बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि आगामी परीक्षाओं में एक भी पेपर लीक नहीं होगा। पेपर लीक न हो सके इसके लिए एक सिस्टम डेवलप किया गया है और अगले सत्र से इस पर एक कानून भी बनाया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने कहा कि सरकार एक सिस्टम लेकर आने वाली है, उसमें पेपर लीक नहीं हो सकता। पेपर लीक से संबंधित भविष्य में कानून भी बनाए जाएंगे। इसे हम विधानसभा के सत्र में लेकर आने वाले हैं ताकि बोर्ड परीक्षाओं में स्कूली छात्रों को पेपर लीक मामले से छूट मिल सके। दोस्तों, किसानों के लिए बड़ी खबर है। किसान अब दूध के साथ साथ गोबर भी बेचकर करेंगे दोगुना कमाई। मध्य प्रदेश के रीवा जिले में गाय भैंस पालने वाले किसानों की आमदनी बढ़ाने का इंतजाम हो गया है। जिले में गणतंत्र दिवस के अवसर पर एक नई पहल शुरू की गई है। पहल के तहत गोबर से धन परियोजना के तहत रीवा जिले के मऊगंज में एक निजी कंपनी के द्वारा प्लांट लगाया गया है। गणतंत्र दिवस के अवसर पर इस प्लांट का उद्घाटन भी कर दिया गया। उद्घाटन समारोह में मध्य प्रदेश के पूर्व विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम सहित कलेक्टर अजय श्रीवास्तव और जनप्रतिनिधि सहित कई लोग मौजूद रहे। इस प्लांट में गोबर से बनेगी गोवंश की लकड़ी। गोबर से धन परियोजना के अंतर्गत इस प्लांट की शुरुआत गणतंत्र दिवस से शुरू कर दी गई है। प्राइवेट कंपनी के द्वारा इस प्लांट में लगी मशीनों के जरिए गोबर से लकड़ी तैयार की जाएगी, जो काफ़ी उपयोगी साबित होगी। प्लांट के संचालक लोगों से दो रुपये प्रति किलो गोवंश के गोबर की खरीदी करेंगे, इसके बाद उससे लकड़ी बनाएंगे। प्लांट संचालक ने जानकारी दी है कि गोबर और कोयले से तैयार होने वाली लकड़ी सामान्य लकड़ी से चार गुना ज़्यादा ज्वलनशील होगी और इस मशीन के जरिए रोजाना छः टन लकड़ी का उत्पादन हो सकेगा। हालांकि गोबर और कोयले से बनाई जाने वाली लकड़ी की बाजारू कीमत क्या होगी, अभी इस पर रेट डिसाइड नहीं हुआ है, लेकिन बताया जा रहा है कि इसकी कीमत लकड़ी की अपेक्षा ज़्यादा होगी, जिससे किसानों को काफ़ी फायदा होगा। कमलनाथ जी ने कहा है कि बीजेपी सरकार ने कर्जमाफी योजना को बंद कर किसानों का जीवन फिर से संकट में डाल दिया है। उन्होंने कहा कि हमारी अल्पकालीन सरकार ने मध्य प्रदेश के 27 लाख किसानों का कर्जा माफ कर दिया था, लेकिन बाद में सरकारों ने कर्ज माफी योजना को बंद कर किसानों का जीवन फिर से संकट में डाल दिया। कमलनाथ जी ने कहा कि मैं हमेशा कहता हूं कि हमारे देश की अर्थव्यवस्था कृषि आधारित है। जब किसानों की जेब में पैसा होता है तभी हाट बाजारों में, मार्केट में रौनक होती है और क्रय शक्ति बढ़ती है।
आज ज़रूरत है कि हम किसानों को सिर्फ वोट का जरिया न समझकर उनके जीवन स्तर में सुधार लाएं, ताकि देश का किसान खुशहाल हो सके। वहीं उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश में किसानों की आत्महत्या करने की घटना लगातार बढ़ रही है। इससे पहले भी कमलनाथ जी इस मुद्दे पर सरकार को घेर चुके हैं। वहीं बीते दिनों कमलनाथ जी ने कहा था कि पता नहीं सरकार और उसके मुखिया कब इन बातों पर सजग होते हैं और किसानों की सुध लेते हैं। पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने लोकसभा चुनाव लड़ने से मना कर दिया है। इसकी उन्होंने वजह भी बताई है। विधानसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद कांग्रेस अब आगामी लोकसभा चुनाव के जरिए वापसी की तैयारी में जुट गई है। इसी बीच कांग्रेस के दिग्गज नेता दिग्विजय सिंह ने आगामी लोकसभा चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। दिग्विजय सिंह ने राजगढ़ के खिलचीपुर शहर में कहा कि चुनाव लड़ने का सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि मैं राज्यसभा का सदस्य हूं और अभी दो साल से ज़्यादा और बचे हुए हैं, इसलिए मैं लोकसभा चुनाव नहीं लड़ूंगा। दोस्तों, ग्वालियर जिले से खबर है। ग्वालियर जिले में कुत्तों का बड़ा आतंक है। पिछले एक साल में अस्सी हजार लोग बने हैं कुत्तों का शिकार। रोजाना ढाई सौ से ज़्यादा नए केस आ रहे हैं। ग्वालियर में आम लोग आवारा कुत्तों के कहर से आतंकित हैं। ग्वालियर में बीते साल कुत्तों ने अस्सी हजार से ज़्यादा सड़क पर चलते लोगों को अपना शिकार बनाया है। अभी भी औसतन ढाई सौ से ज़्यादा लोगों को अपना शिकार बनाकर अस्पताल पहुंचाते हैं। चिंता की बात यह है कि इनकी रोकथाम के लिए न तो कोई कारगर व्यवस्था है और न ही इसको लेकर भविष्य की कोई प्लानिंग है। इसलिए आप सभी से अपील की जा रही है कि आवारा कुत्तों से सावधान रहें। विधानसभा चुनाव की हार का बदला लेगी अब कांग्रेस। राहुल गांधी की यात्रा को लेकर पार्टी बना रही है जबरदस्त प्लान। दोस्तों, विधानसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद कांग्रेस आगामी दिनों में कई बड़े कार्यक्रम करने जा रही है। पार्टी के नेता और कार्यकर्ता भारत जोड़ो न्याय यात्रा में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की योजना बना रहे हैं। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा तीन मार्च को मध्य प्रदेश के मुरैना आएगी। वे उनतीस लोकसभा सीटों में से सात लोकसभा सीटों को कवर करेंगे। विधानसभा चुनाव में मिली करारी हार के बाद कांग्रेस इस यात्रा को सफल बनाने और लोकसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन करने की तैयारी में लगी हुई है। यही वजह है कि नए प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी के नेतृत्व में पार्टी जोर शोर के साथ इस यात्रा में जुटी हुई है, ताकि लोकसभा चुनाव में कुछ सीटें हासिल हो सकें। दोस्तों, पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह जी ने अमित शाह और नीतीश कुमार पर कसा है बड़ा तंज। उन्होंने कहा है कि इनकी कथनी और करनी में बहुत अंतर है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी और गृह मंत्री अमित शाह को पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह ने आड़े हाथों लिया। वे रविवार को इंदौर आए थे। उन्होंने कहा कि कुछ नेताओं की कथनी और करनी में बहुत अंतर है। वे बोले, हमें कभी उम्मीद नहीं थी कि नीतीश कुमार पार्टी छोड़ देंगे। वे पहले ही कह चुके थे कि किसी हालत में भी मरते दम तक वे भाजपा के साथ नहीं जाएंगे, लेकिन वे भाजपा में चले गए। वे संयोजक बनना चाहते थे, हम उन्हें बना देते, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं थी। उन्हीं के द्वारा विपक्षी गठबंधन का भी प्रयास किया गया था, लेकिन जैसा का तैसा रह गया। इंडिया गठबंधन में सभी ने मिलकर उन्हें संयोजक बनाने का ऑफर भी दिया था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। फिर इस तरह का कदम उठाने का क्या मतलब है? वे खुद पिछले डेढ़ वर्ष से भाजपा का सामूहिक विरोध करते रहे और यह कैसा नेता है जो कहे कुछ और करे कुछ, अर्थात वे कहते कुछ हैं और अब बीजेपी गठबंधन से बिहार के फिर से मुख्यमंत्री बन गए। दोस्तों, जबलपुर जिले से खबर है। जबलपुर जिले में बिना पासपोर्ट और वीजा के पकड़े गए हैं दो बांग्लादेशी। इस पर कोर्ट ने उन्हें चार साल की सज़ा सुना दी है। बांग्लादेश से आकर अवैध रूप से जबलपुर में रहने वाली एक युवती तथा युवक को पुलिस ने विदेशी नागरिकता अधिनियम के तहत चार चार साल की सज़ा से दंडित किया है। अपर सत्र न्यायाधीश विपिन सिंह भदौरिया जी ने आरोपियों को दस दस हजार रुपये के अर्थदंड की सजा से भी दंडित किया है। पूछताछ करने पर उन्होंने अपना नाम मोहम्मद मोसुर उर्फ शेख बताया। उनकी उम्र अड़तीस वर्ष थी। वे बांग्लादेश के निवासी थे। इसके अलावा महिला का नाम मीनारा बेगम बताया गया, जिनकी उम्र तेईस साल थी। वे भी बांग्लादेश की निवासी थी। पुलिस द्वारा मांग करने पर वह पासपोर्ट और वीज़ा प्रस्तुत नहीं कर पाए। इसी से शक हुआ और उन्हें अब सज़ा मिल गई है। दोस्तों, देश में राज्यसभा चुनाव की घोषणा हो गई है। मध्य प्रदेश की पाँच सीटों और छत्तीसगढ़ की एक सीट के लिए 27 फरवरी को होगा मतदान। राज्यसभा की रिक्त हो रही सीटों के लिए चुनाव आयोग ने कार्यक्रम शुरू कर दिया है। मध्य प्रदेश की पाँच और छत्तीसगढ़ की एक सीट 2 अप्रैल 2024 को रिक्त हो रही है। वहीं मध्य प्रदेश में पाँच स्थानों में से चार भाजपा और एक कांग्रेस के पास है। 8 फरवरी को अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन की प्रक्रिया भी प्रारंभ हो जाएगी। वहीं 15 फरवरी तक नामांकन पत्र लिए जाएंगे। 16 फरवरी को इनकी जांच होगी। अभ्यर्थी 20 फरवरी तक नाम वापस ले सकेंगे। वहीं 27 फरवरी को सुबह 9 बजे से दोपहर 4 बजे तक मतदान होगा। इसके बाद मतगणना होगी। इस प्रकार राज्यसभा की प्रक्रिया होगी। तो इस प्रकार से जानकारियाँ थी। तो मिलते हैं सर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।